वही निगम भिलाई शेत्र अंतरगत अतिक्रमड के विरुध भिलाई निगम ने अभियान छेड रखा है शहर से अवैध ठेले वो कबजो को हटाया जा रहा है भिलाई शहर के मुख्य सडकों के किनारे अवैध अतिक्रमड के विरुध निगम की कारवाहियां लगातार जार निगम आयुक प्रकास सर्वे के निर्देश्वर भिलाई के प्रवेश वाले चौक डबरापारा चौक पर पांस ठेलो को हटाने की कारवाई की गई वही नहरू नगर भारत माता चौक से पावर हाउस चौक तक पुरह टीम ने निर्ख्षन करते वे सर्वीस रोड के किनारे से अतिक्रमन को हटवाया इन कारवाईयों में निगम के साथ ट्रैफिक पुलिस के जवान भी मौजूद रहे संजय नगर तालाप के पास बेतरतीत तरीके से खड़े वाहनों का चालान ट्रैफिक पुलिस ने काटा वही प्रमुक सड़कों की किनारे लंबे अर्से से खड़े वाहनों को जबती बनाने की कारवाई भी की गई बारम बार समझाईश देने वालों को फिर से अतिक्रमन करने के बाद उनके अवैद कपजों को निस्ते नाबूत कर दिया गया वही सड़क पर मलवा बिखेर कर रखने वाले लोगों पर जुर्माने की कारवाई सहीत मलवे की जबती बनाई गई और अवैद कपजों को हटाने की करवाई ही मुख्य सड़कों की किनारे से की जा रही है इसी तरत में नगर निगम भिलाई सर्विस रोड के किनारे से भी अवैद कपजा हटा रहा है इसके लिए जो पुराने बहुत सारे बंडा महाने लंबे अर्सों से रखे लिए उसको ट्राफिक पुलिस के मदद से हटाने का काम कर रही है चलान भी काटा जा रहा है इसी तरह तरह में आज भी भाद मादा चौंक से लेकर पावरफास चौंक तक कनेक्शन किया गया बिलाई शहर में अतिकरमन के चलते ट्राफिक का दबाव बढ़ रहा है दुरगटना की संभावनाएं भी बढ़ती जा रही है नालियों की सफाई करने में भी परिशानियों का सामना करना पर रहा है इस सभी कारणों से अवैद अतिकरमन को हटाने की कारवाई निकम परिशासंद्वारा लगतार की जा रही है ग्रेंडेसियन नियूस के लिए भिलाई से संतोष शर्मा की रिपोर्ट